हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आप समीका अपके प्ली चैनल पर हर्दिक वागत है दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लिजे थाकि हम जो भी जनकारियां दें वो आपको तुरंद प्राप्त हो सेकिए दोस्तों हमारी जानकारी रिसरच प्याधारित होती है और संपूर रूप से लादायक होती है फ्रेंड्स आज मैं आपको सहथ के लाब बताऊंगा सहथ यानि हनी इसे कुछ ऐसे प्रयोग बताऊंगा जो आप नहीं जानते होंगे दोस्तों सबसे पहले चिन लोग की इसमर्सक्ती कमजोर है प्याजिन बच्चों का पढ़ाई में महत करने पर भी अच्छी नमबर नहीं आते हैं उनके लिए एक शवदस्त अचूप रामबार उपाए यदि रोज आधा चमज दालचिनी पाउडर एवाम एक चमज सहद नीमित रूप से लेते हैं तो मस्तिस के लिए बहुत फाइदेमंद होता है इसमर्सक्ती मजबूत होती है दिमाग तिव रहोता है साथ ही रोज आधा चमज दालचिनी पाउडर और एक चमज सहमक नीमित रूप से लेने से रोग प्रत्रिदुक शम्ता की वृद्धी होती है यहाँ साइनस यहाँ टिव जुका में भी लाबदायक होता है फ्रेंड्स आजकल बहुत लोगों को आँख पिचस्मा लग रहा है क्योंकि हम इंटरनेट, मुबाइल या टेलिवीजन का इस्तमाल चादा कर रहे हैं इसके लिए आँखों की जियोती बढ़ाने के लिए दो चमज सहत को गाजर के रस में मिलाकर निमित सिवन करें आँखें सो साल तक स्वस्त रहेंगी यह निश्चित है सर्दी जुकाम खासी में दो चमज सहत और उसके बरावर मात्रा में अद्रक अरस मिलाकर चाटें पुरुड लाफ मिलेगा यह घरिलो उपाय है और निश्चित रूप से संपूर रूप से लाप्त पदान करेगा काले मिर्च, पाउडर, सहत और अद्रक रस मिलाकर बरावर मात्रा में रोजाना दिन में तीन बार लेने से स्वस्त कास में अराम मिलता है रक्त चाब निंतरड के लिए एक चमच लहसुन रस में दो चमच सहत मिलाकर निमित सेवन करें संपूर लाप्त होगा दोस्तों एक लास कुन्गने जल में दो चमच सहत यो एक चमच निवू रस मिलाकर प्रोसुबक्त साम खाली पेट सेवन करने से मोटापा कम होता है करने से आप लंबी और स्वस्ति जिन्दगी जी सकते हैं फ्रेंड्स जो मैंने आपको यह अलग अलग उपाए बताए हैं यह सारे आप इन में से कोई भी एक के लिए आजमाते हैं एक एक्सपेरिमेंट की रूप में आजमा कर देखिए आपको संपूर लाप टाप्त होगा मैं खासर कहना चाहूँगा कि आजकर जाम का कॉमप्रिसन का प्रेसर बढ़ता जा रहा है तो बच्चे या जो बड़े भी नौजवान हो गए हैं जो जाम की त्यारी कर रहे हैं कॉमप हमारे चनल को सबस्क्राइब करें इससे आप सेर करेंगे इस वीडियो को तो आपके अन्य मिख्तरों और सतारा को भी लाब होगा धन्यवाद